अगर आपको नहीं पता तो इस पर पहले वीडियो बना दिये उस वीडियो को देखने के लिए आपको इस वीडियो के टाइटल यानी नाम पर क्लिक करना है यहाँ पर जैसी आप क्लिक करेंगे उसके बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन ओपन हो जागा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो जैसी आप अपने WhatsApp को अनिस्टॉल करके दुबारा इंस्टॉल करेंगे आप से 2-step verification का password पूछा जाएगा और अगर आप password भूल जाते हैं तो आपको उसे forget करने में यानि दुबारा से reset करने में काफी दिक्कत आती है तो मैं आपको आप वीडियो कुएंट तक देखिए इस वीडियो में मैं आपको तरीका बता दूँगा तो जैसी आपर आप mobile नमबर वगएरा डाल के verify कर लेते हैं उसके बाद आपसे पूछा जाता है 2-step verification का password जो कि आपको नहीं पता है तो पता करने के लिए यानि रिसेट करने के लिए आपको ऊपर एक option मिलेगा यहाँ पर forgot pin तो आपको इस पर click करना है जैसी यहाँ पर आप click करेंगे उसके बार आपको send email पर click करना है आपको इसे open करना है open करने पर आपके सामने इस परकार का इंटरफेस का उपर आप देख सकते हैं लिखा हुआ यानि अब हमारे whatsapp account से two step verification हट चुका है यानि off हो चुका है अब आप अपने whatsapp के अंदर direct sign in यानि login कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं आ चुका है तो मैं not knock कर देता हूँ और उसके बाद आप जो भी यहाँ पर two step verification अगर आप फिर से on करना चाते हैं तो आप फिर से two step verification उसी तरीके से on कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में लिक मिल जागा आप उस वीडियो को देखकर फिर से two step verification on कर लिजे तो यही है तरीका जिसका इसमाल करके आप अपने two step verification का password कर भूल जाने पर उसे दुबारा से recover कर सकते हैं इसके और और कोई तरीका नहीं है तो यही तरीका उम्मिद करते हूं वीडियो आपको पसंद आगा अगर दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट जरू करिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए यहां पर आपको ऐसी वीडियो मिलती रहेगी तो दोस्तों मैं मिलता हूं से नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बार